सभी का यूट्यूब चैनल Sarkari Lok पे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपका पासपोर्ट एक्सपायर हो गया है या फिर एक्सपायर होने वाला है तो आप अपने पासपोर्ट को रिन्यूअल या रीइश्यू किस तरीके से कर सकते हैं, उसी के बारे में पूरी जानकारी आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलो वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। जुड़ना चाहते हो ऐसी जानकारी पाने के लिए इस चैनल से तो सब्सक्राइब आप इसको कर दीजिएगा। फायदा इसका ये होगा कि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा उसकी जानकारी मिलेगी आपको सबसे पहले। किसी भी सर्च इंजन में आप सर्च कर दीजिएगा पासपोर्ट सेवा। अब जो सबसे ऊपर रिजल्ट आ रहा है पासपोर्ट सेवा का, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो अब passport India dot G O V dot in की ऑफिशियल साइट आपके सामने ओपन होके आ जाएगी। अब अगर आपने पहले से ही रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो एग्जिस्टिंग यूजर लॉगिन पे आपको क्लिक करना होगा। अगर आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो सिंपली न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद जैसे ही आप न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से ये रजिस्ट्रेशन पेज आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। तो अब आपका जो प्रेजेंट एड्रेस है, जो वर्तमान पता है, जो करंट रेजिडेंशियल एड्रेस है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे पासपोर्ट ऑफिस आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे आप अपना नाम डाल दीजिएगा। जैसे अगर आपका नाम है मोहन सिंह गुर्जर तो मोहन सिंह ये ऊपर आ जाएगा और गुर्जर आप नीचे डाल सकते हो सरनेम में। और अगर आपका नाम, अ, ओनली मोहन सिंह है तो इस तरीके से आप डाल सकते हैं। उसके बाद और अगर आपका नाम सिम-, अ, सिंपली मोहन है तो इस तरीके से आप डाल सकते हो, ठीक है जी। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिएगा, डेट ऑफ बर्थ क्या है आपकी। उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी डाल दीजिएगा। और अगर आप अपनी ईमेल आईडी को ही लॉगिन आईडी बनाना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करेंगे इस पे, तो ऑटोमेटिक ईमेल आईडी ही आपकी लॉगिन आईडी बन जाएगी। अगर आप लॉगिन आईडी दूसरी बनाना चाहते हो तो ईमेल आईडी यहाँ पे डाल के यहाँ पे नो पे क्लिक रहने दीजिएगा। उसके बाद वो लॉगिन आईडी आप यहाँ पे डाल दीजिए जिसको आप बनाना चाहते हो, और सिंपली चेक अवेलेबिलिटी पर आप क्लिक करोगे तो उसमें दिख जाएगा लॉगिन आईडी इज अवेलेबल। अगर इस तरीके से दिख रहा है ग्रीन में लॉगिन आईडी इज अवेलेबल तो उसका आप यूज कर सकते हो। और अगर दिख रहा है login ID is not available तो दूसरी लॉगिन आईडी, अ, यहाँ पर डाल के चेक अवेलेबिलिटी पर क्लिक करके अवेलेबिलिटी आप चेक कर लीजिएगा। और जैसे ग्रीन में आ जाए लॉगिन आईडी इज अवेलेबल तो उसका आप यूज कर सकते हैं। अब पासवर्ड का मैं आपको बता देता हूँ पासवर्ड आप किस तरीके से बना सकते हैं। जैसे अगर आपका नाम है जैसे मोहन है और उसके बाद इस स्पेशल कैरेक्टर लगाइएगा और इस तरीके के बाद इस तरीके से आप डाल लीजिएगा। तो जो भी आपका नाम है तो स्टार्टिंग के डिजिट आप कैपिटल में डाल सकते हो, बाकी का स्मॉल में इस तरीके से स्पेशल कैरेक्टर इस तरीके से लगा लीजिएगा और उसके बाद न्यूमेरिक, अ, लगा लीजिएगा। इस तरीके से आप बना सकते हैं। तो जो भी आप पासवर्ड बना रहे हो वो upper letter, lower letter, special character और न्यूमेरिक कॉम्बिनेशन होना चाहिए।
तो यहाँ पे पासवर्ड डाल लीजिए बना के, जो पासवर्ड आपने यहाँ पे डाला है वही पासवर्ड यहाँ पे डालिएगा। उसके बाद हिंट क्वेश्चन सेलेक्ट कर लीजिए, क्या हिंट क्वेश्चन आप रखना चाहते हैं। यहाँ पे हिंट आंसर डाल लीजिएगा। ये जो हिंट क्वेश्चन है इसका आंसर ये आपको तब जरूरत होगी जब आप, अगर आपका लॉगिन का पासवर्ड एक्सपायर हो जाता है या लॉक हो जाता है तो उस टाइम हिंट क्वेश्चन का आंसर का यूज करके आप उसको एक्टिवेट कर सकते हैं। तो ये सभी डाल लीजिए। उसके बाद ये कैप्चर वर्ड यहाँ पर डालिए। कैप्चर वर्ड अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो इस पर क्लिक करके चेंज आप इसको कर सकते हैं। डिटेल डाल के रजिस्टर पर आप क्लिक करेंगे, तरीके से आ जाएगा registration confirmation. Thank you for registering on the passport Seva portal to activate your account, please click the link in the email send to your email ID. तो अब आपके ईमेल पे जो अभी आपने रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के दौरान ईमेल आईडी आपने डाली थी, तो उस ईमेल को आप लॉगिन करोगे तो उसमें पासपोर्ट डॉट एडमिन की तरफ से एक मेल आपके पास आया होगा। तो इस तरीके से आया होगा। अगर आपके पास नहीं आया है तो थोड़ा वेट कर लीजिए, कभी-कभी इसको आने में टाइम लग जाता है इस मेल को। तो जैसे ही आ जाए तो ये जो पासपोर्ट डॉट एडमिन क्लिक यहाँ पे आप करेंगे, इस तरीके से ओपन होके आ जाएगा। इस पेज पे नीचे की तरफ आप आएंगे और यहाँ पे जो लिंक दिया हुआ है क्लिक इस पे कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे यूजर आईडी या लॉगिन आईडी डाल दीजिए जो आपने रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के दौरान बना के आपने डाली थी, तो वो यहाँ पे डाल के सबमिट पे आप क्लिक करेंगे। इस तरीके से आ जाएगा, your account has been activated successfully. Login करने के लिए यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा या फिर होम पे भी आप क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद ये इस तरीके से ओपन होके आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे एग्जिस्टिंग यूजर लॉगिन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे लॉगिन आईडी आप डाल दीजिए जो अभी आपने एक्टिवेट की थी और कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद इस तरीके से ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे पासवर्ड डाल दीजिएगा और ये कैप्चा वर्ड यहाँ पे डालिएगा। कैप्चा वर्ड अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो इस पर क्लिक करके चेंज आप कर सकते हैं। उसके बाद ये डिटेल डाल के लॉगिन पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे अप्लाई फॉर फ्रेश पासपोर्ट या री इशू ऑफ पासपोर्ट यहाँ पे आप क्लिक कीजिए। यहाँ पे भी आप क्लिक कर सकते हो या यहाँ पे भी क्लिक कर सकते हो, एक ही बात है। उसके बाद यहाँ पे click here to fill the application form online, click इस पे कर दीजिएगा। इस तरीके से पेज आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। अगर इस तरीके से ओपन होके नहीं आया है, स्टेट और डिस्ट्रिक्ट डालने के लिए आ रहा है, तो जो आपका वर्तमान पता है, जो प्रेजेंट या करंट रेजिडेंशियल एड्रेस है आपका, उसके अकॉर्डिंग स्टेट और डिस्ट्रिक्ट आप सेलेक्ट करेंगे तो इस तरीके से ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे अप्लाइंग फॉर तो री इशू ऑफ पासपोर्ट क्लिक यहाँ पे कर दीजिएगा आप। उसके बाद अगर आपके जो पासपोर्ट है उसको एक्सपायर हुए तीन साल से ज्यादा टाइम हो गया है तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। और अगर दो साल के अंदर एक्सपायर हुआ है तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, या फिर एक साल के अंदर अगर एक्सपायर होने वाला है तो तब भी आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और एग्जॉशन ऑफ पेजेस है आपका तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, ठीक है जी। और अगर आपको चेंजेस करना चाहते हो तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करके जिसमें भी आप चेंज करना चाहते हो उस बॉक्स पे क्लिक कीजिएगा। और अगर आपका कोई अदर रीजन है चेंज करने का तो अदर्स पे क्लिक करके वो रीजन आप यहाँ पे डाल लीजिएगा, ठीक है जी। तो हमारे केस में जो हमारा पासपोर्ट है वो एक साल के अंदर एक्सपायर हो जाएगा तो यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। और अगर आपका दो साल के अंदर एक्सपायर हो गया पासपोर्ट तब भी यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं। या फिर अगर तीन साल पहले एक्सपायर हो गया तो तब आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। ठीक है, उसके बाद कब, उसके बाद बात करते हैं टाइप ऑफ एप्लीकेशन की। अगर आप नॉर्मल, अब अगर आपका काम नॉर्मल पासपोर्ट एप्लीकेशन से चल जाएगा, नॉर्मल अगर आपका काम चल जाएगा तो यहाँ पे क्लिक कीजिए। वहीं अगर आपको तत्काल के अंदर पासपोर्ट चाहिए, जल्दी आपको पासपोर्ट चाहिए तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। इस केस में अगर आपको तत्काल पासपोर्ट चाहिए तो इस केस में पेमेंट भी आपका ज़्यादा लगेगा। और अगर आप चाहते कि नॉर्मल में आपका काम हो जाए, नॉर्मल आपको पासपोर्ट मिल जाए, थोड़ा टाइम लग जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, तो इस, इसमें आपको नॉर्मल पे क्लिक करके प्रोसीड कर सकते हैं। और वहीं अगर आपको जल्दी में पासपोर्ट चाहिए तो तत्काल पे क्लिक करके प्रोसीड आप कर सकते हैं। उसके बाद टाइप ऑफ एप्लीकेशन ये नॉर्मल हो गया है। उसके बाद बुकलेट टाइप, 36 पेज की बुक चाहिए या 60 पेज की जंबो बुक आपको चाहिए। अगर आपको 60 पेज की जंबो बुक चाहिए तो यहाँ पे क्लिक कीजिए, और अगर आपको 36 पेज की बुक से काम चल जाएगा तो यहाँ पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा। इस तरीके से ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे आप अपना नाम डाल दीजिए, यहाँ पे सरनेम डाल दीजिएगा, यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट कर लीजिए, यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिए क्या आप किसी और नाम से भी जाने जाते हो। अगर ना और नाम से भी जाने जाते हो तो इस पे क्लिक करके वो नाम अपना डालिए जिससे जाने जाते हो, और अगर नहीं जाने जाते हो तो सिंपली नो पे क्लिक कीजिए। उसके बाद ये आता है कि क्या आपने अपना नाम चेंज किया है, अगर चेंज किया है तो इस पे क्लिक करके पुराना नाम यहाँ पे डाल दीजिए, और अगर चेंज नहीं किया है तो नो पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे आप अपने डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिएगा, यहाँ पे बर्थ प्लेस डाल दीजिएगा, कहाँ आपका जन्म हुआ है। यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट कर लीजिएगा, किस स्टेट के अंदर आपका बर्थ प्लेस है। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आप सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ पे मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट कर लीजिएगा, सिंगल हो मैरिड हो जो भी हो सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे पेन नंबर डाल दीजिए अगर आपके पास पेन अवेलेबल। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है जो भी आप डिटेल डाल रहे हो, जैसे आप नाम, डेट ऑफ बर्थ, ये जो भी डाल रहे हो एज पर डॉक्यूमेंट आपके होनी चाहिए। तो PAN, voter card, PAN card, voter card detail यहाँ पे डाल लीजिए अगर आपके पास अवेलेबल है। और अगर आपके पास अवेलेबल है लेकिन डिटेल उसमें गलत है तो आप इसको छोड़ दीजिएगा, इसमें मत डालिएगा पैन कार्ड, वोटर कार्ड। और अगर आपके पास नहीं है तो ब्लैंक आप इसको छोड़ दीजिएगा, इसमें कुछ मत डालिएगा। उसके बाद एम्प्लॉयमेंट टाइप की बात कर लेते हैं। तो जो भी आपका एम्प्लॉयमेंट टाइप है, अगर प्राइवेट है तो प्राइवेट सेलेक्ट कीजिएगा, स्टूडेंट है तो स्टूडेंट कीजिएगा, सेल्फ एम्प्लॉयड है तो सेल्फ एम्प्लॉयड कीजिएगा, गवर्नमेंट है तो गवर्नमेंट कीजिएगा। तो जो भी एम्प्लॉयमेंट टाइप वो सेलेक्ट आप कर लीजिएगा। Is is either of your parent in case of minor slash spouse a government servant, अगर है तो इस पे क्लिक कीजिए, अदरवाइज नो पे क्लिक कर दीजिएगा। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सेलेक्ट आप यहाँ पे कर लीजिएगा, सेवन्थ पास और लेस आपकी या फिर टेंथ है, जो भी आपकी क्वालिफिकेशन वो सेलेक्ट कर लीजिएगा। बात करें नॉन ईसीआर की, नॉन ईसीआर के अंडर कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए तो आप क्लिक करके आप देख सकते हैं। और अगर आपकी सिंपली टेंथ।
क्वालिफिकेशन है तो जो आपका हाई स्कूल का सर्टिफिकेट है तो उससे आपको नॉन ईसीआर वाला पासपोर्ट मिल जाएगा। और अगर वहीं क्वालिफिकेशन आपकी टेंथ से नीचे है, एट्थ एंड नाइन्थ स्टैंडर्ड है या फिर सेवन्थ पास और लेस है तो ये ऑटोमेटिक नो हो जाएगा। तो इसमें आपका जो पासपोर्ट आएगा वो इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड मेंशन होके उसमें आएगा। और अगर आपके पास इनमें से कोई सा डॉक्यूमेंट है तो उसमें आप यस पे क्लिक कर सकते हैं इसको, ठीक है। और अगर वहीं आपकी qualification tenth pass and above है या ग्रेजुएट एंड अबोव है तो ये ऑटोमेटिक यस हो जाएगा। तो इससे रिलेटेड वीडियो हमने ऑलरेडी अपलोड कर रखी है नॉन ईसीआर और ईसीआर से रिलेटेड आप जानकारी देखना चाहते हो वो देख सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं विजिबल मार्क की, पहचान चिन्ह की, तो वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। आधार नंबर यहाँ पे आप डाल सकते हैं और उसके बाद आधार नंबर यहाँ पे डाल के यहाँ पे यस पे क्लिक करके सेव माई डिटेल्स पे क्लिक कीजिएगा। और अगर आधार नंबर नहीं है आपके पास या नहीं आप डालना चाहते इसको ब्लैंक छोड़ दीजिएगा और सेव माई डिटेल्स पे क्लिक कीजिएगा। आ जाएगी और application form has been saved successfully. इस पेज पे नीचे की तरफ आप आ जाइएगा। अगर आपने यहाँ पे आधार नंबर डाला है तो ये बॉक्स पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। अगर आपने आधार नंबर नहीं डाला है तो सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पे फादर नेम डाल दीजिएगा। फादर नेम रनिंग में आप डाल सकते हो या जो सरनेम है सरनेम नीचे आप डाल सकते हो, सरनेम रनिंग में भी डाल सकते हो, रोहन स्पेस कुमार स्पेस सिंह, ठीक है ना। इस तरीके से भी डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि जो आपका पासपोर्ट आएगा उसमें सरनेम का, आ, का, का उसमें कॉलम नहीं होता है पेरेंट की डिटेल में, फादर मदर नेम वो रनिंग में ही होता है, बस जो एप्लीकेंट नाम है उसमें सरनेम का कॉलम अलग से होता है। तो तो प्रीव्यू डिटेल इस वीडियो इस में लास्ट में भी आपको दिख जाएगा पासपोर्ट प्रीव्यू डिटेल कि पासपोर्ट किस तरीके से प्रिंट आपका होके आएगा, किस तरीके की डिटेल उसमें मेंशन होगी, तो वो भी आपको दिख जाएगा। यहाँ पे माता जी का नाम डाल दीजिएगा यहाँ पे, ठीक है, और उसके बाद सेव माई डिटेल्स पे क्लिक कीजिएगा। और यहाँ पे अगर आप मैरिड हो तो मैरिड के केस में स्पाउस नेम पे आपको डालना होगा। तो जैसे सिंगल है तो यहाँ पे ये डिटेल आपको डालनी है, फादर नेम, मदर नेम, और उसके बाद सेव माई डिटेल्स पे क्लिक कीजिएगा और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे प्रेजेंट एड्रेस की डिटेल डाल दीजिएगा, यहाँ पे जो प्रेजेंट एड्रेस वो डाल दीजिएगा। यहाँ पे विलेज, टाउन या सिटी डाल दीजिएगा, स्टेट यहाँ पे डाल दीजिएगा। यहाँ पे जो एड्रेस है ना आपका उसके अकॉर्डिंग स्टेट यहाँ पे आप डालोगे। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आप डाल लीजिएगा एड्रेस के अकॉर्डिंग। उसके बाद यहाँ पे पुलिस स्टेशन आप डालोगे, यहाँ पे पिन कोड डाल लीजिएगा, यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल दीजिएगा। यहाँ पे ऑल्टरनेट मोबाइल नंबर है अगर आपके पास तो वो डाल लीजिएगा। यहाँ पे ईमेल आईडी डाल लीजिएगा। और उसके बाद यहाँ पे आ रहा है is permanent address is available. अगर परमानेंट एड्रेस अवेलेबल है तो इस पे क्लिक करके यहाँ पे नो पे क्लिक करके परमानेंट एड्रेस की डिटेल डाल लीजिएगा। और अगर आपका परमानेंट जो करंट एड्रेस है यही है, सिर्फ परमानेंट नहीं है, तो सिंपली यहाँ पे नो पे क्लिक करेंगे।
और बात करें ये जो करंट या प्रेजेंट एड्रेस है जो आपका, इसके अकॉर्डिंग कौन से डॉक्यूमेंट एक्सेप्टेबल है, तो यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे दिख जाएगा। इनमें से अगर आपके पास कोई सा भी एक डॉक्यूमेंट है तो वो इस एड्रेस के अकॉर्डिंग एक्सेप्टेबल होगा। इस तरीके से एड्रेस डाल के सेव माई डिटेल्स पे आप क्लिक करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद इस तरीके से आ जाता है, ओके पे क्लिक कर दीजिएगा। कंफर्मेशन के लिए आ जाएगा, ओके पे क्लिक कर दीजिएगा। अब यहाँ पे इमरजेंसी कॉन्टैक्ट डिटेल डाल दीजिए। यहाँ पे आप अपने पेरेंट का फादर या मदर के नाम और फादर नाम और एड्रेस डाल दीजिएगा, या फिर आप अपने किसी रिलेटिव का नाम और एड्रेस यहाँ पे डालिएगा, या आप अपने फ्रेंड का भी नाम और एड्रेस डाल दीजिएगा और यहाँ पे उनका मोबाइल नंबर डाल दीजिएगा। उसके बाद सेव माई डिटेल्स पे क्लिक करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पे पासपोर्ट नंबर डाल दीजिएगा, यहाँ पे डेट ऑफ इशू डाल दीजिएगा, यहाँ पे डेट ऑफ एक्सपायर डाल दीजिएगा, यहाँ पे प्लेस ऑफ इशू डाल दीजिए कहाँ से इशू हुआ है, यहाँ पे फाइल नंबर डाल दीजिएगा, यहाँ पे ऑफिशियल पासपोर्ट, तो यहाँ पे डिटेल्स नॉट अवेलेबल, इस पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद have you applied for passport but not issue, तो नो पे क्लिक कर देंगे। आपने बीच में कभी अप्लाई किया है पासपोर्ट के लिए तो यहाँ पे यस पे क्लिक करके फाइल नंबर डालिएगा, डेट ऑफ अप्लाइंग और पासपोर्ट ऑफिस डालिएगा कहाँ से अप्लाई आपने किया है, अगर बीच में अप्लाई आपने किया है। ये जो एप्लीकेशन है इससे पहले अगर आपने अप्लाई किया है, अगर नहीं किया है तो सिंपली नो पे आप क्लिक करेंगे। सभी डिटेल डाल दी, अब नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। उसके बाद इस तरीके से आता है, तो एप्लीकेंट के अगेंस्ट कोई भी क्रिमिनल प्रोसीडिंग पेंडिंग नहीं है तो सिंपली यहाँ पे नो नो पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद applicant has been convicted by a court in India, तो ये भी नहीं है तो नो पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद पासपोर्ट कभी रिफ्यूज या डिनाइड नहीं हुआ है तो नो नो पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद अप्लाइड फॉर और बीन ग्रांटेड फॉरेन फॉरेन सिटीजनशिप, तो ऐसा भी नहीं है तो नो नो पे क्लिक कर देंगे। इमरजेंसी सर्टिफिकेट पे भी एप्लीकेंट इंडिया रिटर्न नहीं हुआ है तो नो नो पे क्लिक कर लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा तो फिर वो डिटेल आपको दिख जाएगी, नाम, सरनेम और डेट ऑफ बर्थ और भी का डिटेल दिख जाएगी। नीचे आओगे फादर नेम, मदर नेम और एड्रेस दिख जाएगा, नीचे की तरफ पासपोर्ट नंबर दिख जाएगा और सब कुछ अगर सही है तो नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। अगर कुछ चेंजेस इसमें आप करना चाहते हैं तो प्रीव्यू पे क्लिक करके चेंजेस आप कर सकते हैं। और उसके बाद आगे सब कुछ सही है अगर तो नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे बर्थ प्रूफ सेलेक्ट कर लीजिएगा। बर्थ प्रूफ आप क्या रखना चाहते हो, तो टेंथ का सर्टिफिकेट रखना चाहते हो तो ये इस पे क्लिक कीजिएगा। अगर आप आधार करना चाहते हो तो आधार पे क्लिक कर लीजिएगा। जो भी आप रखना चाहते हो उस पर क्लिक आप कर लीजिए। प्रेजेंट रेजिडेंशियल एड्रेस प्रूफ में आप क्या रखना चाहते हो वो सेलेक्ट आप कर लीजिएगा।
उसके बाद ओके पे क्लिक कीजिएगा। अगर आप यहाँ पे बैंक की पासबुक रखना चाहते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि जिस डेट का भी आपको अपॉइंटमेंट मिलेगा और जिस मंथ में भी अपॉइंटमेंट आपको मिल रहा है उस मंथ तक की एंट्रीज अपडेट होनी चाहिए आपकी पासबुक में। ठीक है, तो हमने आधार आधार यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे आप प्लेस सेलेक्ट कर लीजिए एड्रेस के अकॉर्डिंग। ये जो बॉक्सेस पे क्लिक करके सेव माई डिटेल्स पे आप क्लिक करेंगे तो डिटेल सेव हो जाएगी। उसके बाद प्रीव्यू एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो जो भी आपने एंट्रीज की है, जो भी आपने डिटेल डाली है, वो प्रीव्यू पेज आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। कुछ आप उसमें चेंजेस करना चाहते हो तो प्रूव पे क्लिक करके जहां पे भी आप चेंजेस करना चाहते हो वो चेंजेस आप कर सकते हैं। उसके बाद इस पेज पे आके सेव माई डिटेल्स पे क्लिक करके प्रीव्यू एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करके डिटेल्स आप एक बार अच्छे से चेक कर लीजिएगा और सब कुछ अगर सही है तो सिंपली सबमिट फॉर्म पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद इस तरीके से आ जाएगा your application form has been submitted successfully. Payment और अपॉइंटमेंट करने के लिए यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। पेमेंट करने के लिए इस सर्किल पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा। इस तरीके से आ जाएगा, नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे पासपोर्ट ऑफिस सेलेक्ट कर लीजिएगा, कौन से उसका आप अपॉइंटमेंट बुक करना चाहते हैं। ये कैप्चा वर्ड यहाँ पे डालिएगा और नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिएगा। अब यहाँ पे पेमेंट आपको दिख जाएगा, कितना आपको पेमेंट करना है, टोटल पेमेंट कितना वो दिख जाएगा, अपॉइंटमेंट कब का बुक हो रहा है वो दिख जाएगा यहाँ पे। और यहाँ पे जो कैलेंडर है इसमें आप क्लिक करोगे यहाँ पे डेट दिख जाएगी, कौन कौन सी डेट के अपॉइंटमेंट चल रहे हैं। तो जिस डेट का भी आप लेना चाहते हो, ग्रीन डेट, इनमें से जो भी ग्रीन डेट है इनमें जिस डेट, जिस डेट का भी अपॉइंटमेंट आप लेना चाहते हो उस पर आप क्लिक कीजिएगा। अब यहाँ पे जो डेट चल रही है इसी का हम अपॉइंटमेंट बुक करना चाहते हैं तो पे एंड बुक अपॉइंटमेंट पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद इस तरीके से आएगा I okay I okay I understand, click इस पे कर दीजिएगा। अगर आप स्टेट बैंक नेट बैंकिंग से पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें। अदर बैंक नेट बैंकिंग से पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें। स्टेट बैंक डेबिट कार्ड से पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें। अदर बैंक डेबिट कार्ड से पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें। क्रेडिट कार्ड से अगर पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें। वहीं यूपीआई से आप पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें। अब जैसे मैं स्टेट बैंक डेबिट कार्ड से पेमेंट करना चाहता हूँ तो यहाँ पे क्लिक कर दूंगा। उसके बाद इस तरीके से आ जाएगा, कंफर्म पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे कार्ड नंबर डाल दीजिएगा, किस मंथ ईयर में कार्ड एक्सपायर हो रहा है वो यहाँ पे डाले, किन के नाम पे कार्ड है उनका नाम यहाँ पे डाले, सीवीवी कोड की तीन डिजिट कार्ड के पीछे आपको दिख जाएगी वो यहाँ पे डाले, ये कैप्चा वर्ड यहाँ पे डाल के पेपर क्लिक करें।
जो कार्ड से मोबाइल लिंक है उस पर ओटीपी चला गया है, ओटीपी डाल के मेक पेमेंट पे क्लिक करें। अब इस तरीके से आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। तो पेमेंट सक्सेसफुली हो चुकी है, सक्सेसफुली डिडक्ट हो चुकी है, payment done successfully, complete successfully. अब इस पेज पे आप 10 सेकंड वेट कर सकते हो या क्लिक here पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आपकी पेमेंट नहीं हो पाई है, एरर आ गया है या उस पेज से आप एग्जिट हो गए थे, तो किस तरीके से आप वेरीफाई कर सकते हैं तो उसका भी मैं आपको तरीका बता दूंगा। जैसे ही आप इस पेज पे 10 सेकंड वेट करोगे या क्लिक here पे क्लिक करेंगे, अब इस तरीके से आ जाएगी और appointment has been booked successfully और अपॉइंटमेंट नंबर इज ये। तो अगर आपका अपॉइंटमेंट नहीं बुक हो पाया है, पेमेंट हो गई है, तो इस वीडियो उसका भी तरीका इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको बता दूंगा। तो अपॉइंटमेंट रिसिप्ट निकालने के लिए यहाँ पे क्लिक कीजिएगा आप, तो इस तरीके से आ जाएगा। इस पेज पे नीचे की तरफ आप आइएगा और यहाँ पे दो ऑप्शन आपको दिखेंगे, गेट अपॉइंटमेंट एसएमएस या प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट। अगर आपके पास मोबाइल पे जो एप्लीकेशन से लिंक है उस पे अपॉइंटमेंट डिटेल से रिलेटेड एसएमएस आपको मिल गया है तो अच्छी बात है। अगर नहीं मिला है तो गेट अपॉइंटमेंट एसएमएस पे क्लिक कीजिएगा। ये जो अपॉइंटमेंट का एसएमएस होता है ये आपको वहाँ पे दिखाना होगा, जिस डेट का भी आपको अपॉइंटमेंट मिलता है उस डेट में जाओगे आप तो वो मोबाइल भी अपने साथ लेके जाना है, वो मैसेज आपको दिखाना होगा। तो गेट अपॉइंटमेंट एसएमएस पे आप क्लिक करेंगे, इस तरीके से दिखेगा, ओके पे क्लिक कर दीजिएगा। अब इस तरीके से आ जाएगा An SMS with your appointment details have been sent on. तो आपका जो मोबाइल है इस पे अपॉइंटमेंट डिटेल से एसएमएस भेज दिया गया है। इस पेज पर आप नीचे की तरफ आइएगा, एप्लीकेशन रिसिप्ट, अपॉइंटमेंट रिसिप्ट निकालने के लिए यहाँ पे क्लिक कीजिएगा आप, इस तरीके से आ जाएगा, ओके पे क्लिक कर दीजिएगा। अब इस तरीके से अपॉइंटमेंट रिसिप्ट आपके सामने ओपन होके आ जाएगी। इसको सेव करना चाहते हो सेव कर सकते हैं, प्रिंट अगर आप इसका निकालना चाहते हो तो प्रिंट आप निकाल सकते हैं। तो डॉक्यूमेंट की अब बात कर लेते हैं कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाने होंगे। फर्स्ट पासपोर्ट एप्लीकेशन फॉर्म किस तरीके से निकाल सकते हो, एग्जिस्टिंग यूजर लॉगिन पे क्लिक करोगे, उसके बाद पासवर्ड डाल कैप्चा वर्ड डाल के प्रोसीड पे क्लिक करोगे, व्यू सेव्ड पे क्लिक करोगे, एप्लीकेशन आपकी दिख जाएगी जो आपने डाली है। उसके आगे जो सर्कल है इस पे क्लिक करोगे तो व्यू एप्लीकेशन फॉर्म उस पर आप क्लिक करोगे। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ से आप प्रिंट निकाल सकते हैं। Next document appointment receipt. Third जो आपका एम्प्लॉयमेंट टाइप है, अगर स्टूडेंट है तो स्टूडेंट आईडी लेके जाइएगा, प्राइवेट है अगर आप तो जहां पे आप जॉब करते हो प्रूफ आप लेके जाइएगा। नेक्स्ट जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है वो आ, उसके डॉक्यूमेंट आप लेके जाइएगा। अगर आपकी क्वालिफिकेशन है टेंथ है, अगर आपकी क्वालिफिकेशन टेंथ पास हो आप तो टेंथ का सर्टिफिकेट आप लेके जाइएगा। अगर आपकी क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ है तो टेंथ का सर्टिफिकेट तो आपको लेके जाना ही है, साथ के साथ आप ट्वेल्थ के डॉक्यूमेंट भी लेके जा सकते हैं। और अगर ग्रेजुएट हो आप तो ग्रेजुएशन टेंथ का सर्टिफिकेट मैंडेटरी है, उसके साथ साथ ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएशन के आप लेके जा सकते हैं। टेंथ का तो मैंडेटरी है ही। अगर आपकी क्वालिफिकेशन टेंथ से नीचे है, बिलो टेंथ है, चाहे एट्थ पास हो या नाइन्थ पास हो या एट्थ सेवन्थ पास हो, तो उस केस में आपको इनको लेके जाने की जरूरत नहीं है। जब आपके पास जो क्वालिफिकेशन हो बिलो टेंथ है तो उस केस में जरूरत नहीं है आपको। नेक्स्ट डॉक्यूमेंट, जो भी आपका एड्रेस है, जो करंट एड्रेस है आपका, प्रेजेंट एड्रेस, वर्तमान जो पता है, उसके अकॉर्डिंग आप प्रूफ लेके जाइएगा। अगर आप आधार कार्ड लेके जा रहे हैं तो ओरिजिनल आधार के साथ साथ ई आधार भी आप लेके जाइएगा। अगर आपके पास आधार नहीं है तो अदर डॉक्यूमेंट आप लेके जा सकते हो एड्रेस प्रूफ के लिए, प्रेजेंट एड्रेस प्रूफ के लिए। उनकी लिस्ट ऑलरेडी मैंने आपको बताई रखा है किस तरीके से आ, आप उसको देख सकते हैं। फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, डॉक्यूमेंट एडवाइजर पे आप क्लिक करोगे, उसके बाद रीइश्यू ऑफ पासपोर्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपका टाइप ऑफ एप्लीकेशन नॉर्मल है, तत्काल है, तो वो सेलेक्ट आप कीजिएगा जो भी आपने अप्लाई किए हैं। एप्लीकेंट कैटेगरी सेलेक्ट कर लीजिएगा, एप्लीकेंट के अकॉर्डिंग एम्प्लॉयमेंट टाइप सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद अगर एड्रेस डिफरेंट है, जो आपके पासपोर्ट में एड्रेस है उसके अलावा अगर एड्रेस है, करंट एड्रेस उससे डिफरेंट है तो यस पे क्लिक करना है, और करंट एड्रेस और पासपोर्ट में जो एड्रेस सेम है तो नो पे क्लिक करना है। उसके बाद अगर एप्लीकेंट नॉन ईसीआर कैटेगरी के लिए एप्लीकेबल है तो इस पे क्लिक कीजिए, अदरवाइज नो पे क्लिक कीजिए और उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद जो है वो सेलेक्ट कर लीजिए, वो क्या है, रीजन क्या है, तो नन ऑफ अबव पे क्लिक करके व्यू रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे ये डॉक्यूमेंट मैंडेटरी है, ठीक है जी। और अगर एड्रेस डिफरेंट है तो उस केस में ये डॉक्यूमेंट अलग हो जाएंगे। तो जैसे यहाँ पे क्लिक कर लेंगे, एड्रेस पे क्लिक कर लेंगे, उसके बाद यहाँ पे डिफरेंट यस पे क्लिक करके नो यहाँ पे यस पे क्लिक कर लेंगे, कंटिन्यू पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो है इस पे क्लिक करके एड्रेस पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे दिख जाएगा एड्रेस का, अगर एड्रेस चेंज है तो उस केस में, ठीक है। तो यहाँ पे व्यू रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो proof of present address proof. तो यहाँ पे आप देखोगे तो इनमें से अगर आपके पास कोई भी प्रूफ है तो एड्रेस प्रूफ के लिए वो एप्लीकेबल होगा, ठीक है जी। तो ये तो एड्रेस प्रूफ की बात हो गई। उसके बाद उसके बाद जो पासपोर्ट है आपका, जो जो अभी तक आप जिसका यूज करते हुए आ रहे हैं, तो वो ओरिजिनल और उसकी फोटो कॉपी, तो यहाँ पे फोटो कॉपी का भी दिखाया हुआ है किस तरीके से आपको डॉक्यूमेंट एडवाइजर पे क्लिक करके यहाँ पे इस पे क्लिक करोगे, उसके बाद यहाँ पे अदर्स पे क्लिक करेंगे तो एप्लीकेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद कंटिन्यू पे आप क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे नन ऑफ अबव पे क्लिक करके देख लेते हैं। व्यू रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ओल्ड पासपोर्ट इन ओरिजिनल। तो जो पासपोर्ट अभी तक आप यूज करते हुए आ रहे हैं वो ओरिजिनल, और उसके साथ साथ उसकी जो फोटोकॉपी है, self attested photocopy of its first two and last two pages, उसका जो फर्स्ट टू पेजेस है और लास्ट के टू पेजेस जो है पासपोर्ट के, तो उसकी कॉपी निकाल लीजिएगा और उसमें साइन कर लीजिएगा नीचे की तरफ। ठीक है जी, तो ये हो गया उसकी बात जो पासपोर्ट है। नेक्स्ट डॉक्यूमेंट पासपोर्ट एप्लीकेशन की पेमेंट रिसिप्ट। पेमेंट रिसिप्ट किस तरीके से निकाल सकते हैं, तो इस चैनल पे ऑलरेडी हमने उससे रिलेटेड वीडियो अपलोड कर रखी है। यहाँ पे आप डालोगे पासपोर्ट, पासपोर्ट पेमेंट, ये आप सिंपली डाल दीजिएगा पासपोर्ट पेमेंट, तो उससे रिलेटेड वीडियो आपको यहाँ पे दिख जाएगी। ये दूसरे नंबर पे वीडियो है, इसको देख के पेमेंट रिसिप्ट आप निकाल सकते हो इजीली। तो ये डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना है। इसके साथ साथ वो मोबाइल पे आप लेके जाइएगा जिसपे अपॉइंटमेंट डिटेल से रिलेटेड एसएमएस आपके पास आया है, और अपने दो या तीन पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी आप लेके जा सकते हैं। जैसे आप पासपोर्ट ऑफिस जाओगे वहां पे जैसे इस आपका प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा सक्सेसफुली, और अगर आपकी नॉर्मल के तहत पासपोर्ट एप्लीकेशन है तो आपका जो पुलिस स्टेशन वहाँ पे आपकी पुलिस वेरिफिकेशन है, पुलिस इंक्वायरी के लिए एक रिक्वेस्ट आएगी, और जैसे ही आपकी पुलिस वेरिफिकेशन है पुलिस इंक्वायरी कंप्लीट हो जाएगी तो और सक्सेसफुली अगर प्रोसेस सारा वो ये कंप्लीट हो जाता है, क्लियरेंस आपको मिल जाता है पुलिस वेरिफिकेशन या पुलिस इंक्वायरी में, तो उसके कुछ देर बाद ही आपका पासपोर्ट बाई स्पीड पोस्ट आपके एड्रेस पे आ जाएगा। कभी-कभी इसमें टाइम लग जाता है बाई स्पीड पोस्ट आने में। तो स्टेटस आप देख सकते हैं, यहाँ पे ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करके भी देख सकते हो या लॉगिन करके भी आप देख सकते हो कि आपकी एप्लीकेशन का क्या स्टेटस चल रहा है। तो उससे रिलेटेड स्टेटस आप किस तरीके से देख सकते हो, उससे रिलेटेड वीडियो हमने अपलोड कर रखी है ऑलरेडी, उसको देख के आप इजीली जान सकते हैं कि आपकी एप्लीकेशन का क्या स्टेटस चल रहा है। तो वीडियो यहाँ पे आपको दी जाएगी पासपोर्ट स्टेटस चेक, तो इसको देखोगे तो ऑलरेडी इसमें हमने बताया हुआ है। ठीक है, तो इसको भी आप देख सकते हो, यहाँ पे जो वीडियो पाँच मंथ पहले अपलोड की है तो इसको आप देख सकते हैं। और वहीं अगर आपने जो एप्लीकेशन है आपकी, अगर आपने तत्काल कैटेगरी के तहत अप्लाई किया है तो पासपोर्ट ऑफिस से जैसे ही सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा और क्लियर आपका सारा प्रोसेस रहता है तो उस केस में कुछ ही दिनों में बाई स्पीड पोस्ट पासपोर्ट आपके एड्रेस पे आ जाएगा और उसके बाद पुलिस वेरिफिकेशन आपकी उसके बाद कंप्लीट हो होगी। इस केस में पासपोर्ट आपको पहले मिल जाता है तत्काल के केस में, और पुलिस वेरिफिकेशन पोस्ट में होती है, पुलिस वेरिफिकेशन बाद में होती है। वहीं अगर नॉर्मल पासपोर्ट एप्लीकेशन की बात करें तो पुलिस वेरिफिकेशन इस केस में पहले होती है और पासपोर्ट आपको बाद में आता है जब सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। तो ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन है जी। उम्मीद है वीडियो आज की आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आज की आपको पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और कोई अगर आपका डाउट रह गया है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। सोशल साइट पे आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हो तो अबाउट पे क्लिक करके इस पेज पे नीचे की तरफ आप आओगे तो सोशल साइट के लिंक हमने यहाँ पे दिए हुए हैं। सोशल साइट पे आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं।
और ऐसी वीडियो पाने के लिए जुड़ना चाहते हो इस चैनल से तो सब्सक्राइब इसको कर दीजिएगा। फायदा इसका ये होगा कि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा उसकी जानकारी मिलेगी आपको सबसे पहले। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।